किसी भी एज में अगर हमारा चेहरा चमकता है और हमारे चेहरे पे ग्लो रहता है तो हम लोग कितना खुश होते हैं। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा पैक पैक लेकर के आई हूँ जो skin को चमकदार बनाएगा और ग्लोई बनाएगा। इस पैक को लगाने से पहले अपने चेहरे पे अच्छे से कोई भी ऑयल जो आपको सूट करता हो, वो आप अपने चेहरे पे मसाज कर लीजिए। जिस तरीके से मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ, एकदम सेम प्रोसेस है और आप लोगों को उसी तरीके से अपने चेहरे पे मसाज करना है। और डेली आप इसका अगर इस्तेमाल करेंगे तो चेहरे बुढ़ापे में भी आपके चमक रहेंगे और skin पे जो झुर्रियाँ आ जाती है वो हमेशा कभी भी आपके चेहरे पे नहीं आएगा, हमेशा जवां बनाए रखेगा। इसे आप डेली इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पैक को एकदम नेचुरल है और कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इस पैक को आप अपने पूरे चेहरे पे पंद्रह मिनट के लिए लगा लीजिए मसाज करने के बाद। उसके बाद मैं आप लोगों को इसका निकालने का भी तरीका बताऊंगी। बहुत ही आसान है और बहुत ही इफ़ेक्टिव ये पैक है। तो चलिए इसे बनाते हैं। आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है मिल्क पाउडर। अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो आप यहाँ पे कच्चा दूध भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास मिल्क पाउडर हो तो आप मिल्क पाउडर ही लेना और इसे बना करके आप स्टोर करके रख लीजिए और डेली इसका इस्तेमाल कीजिए। आपके चेहरे पे बिल्कुल झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएगी और चमकदार skin बनेगा। और आपको लेना है उसमें मधु, एक चम्मच दूध पाउडर में, मिल्क पाउडर में आपको दो चम्मच मधु डालना है और थोड़ी सी हाफ टी स्पून आपको इसमें डालना है ये lemon juice. Lemon juice skin पे ब्राइटनिंग का काम करता है और skin पे चमक लाता है और skin पे जो इन्फेक्शन वगैरह या कोई भी जैसे कि आपके चेहरे पे दाने वगैरह हैं वो सब भी होता है तो उन सबको भी ये दूर करता है और विटामिन सी तो होता ही है। अगर आपको सूट ना करे तो आप यहाँ पे टमाटर भी ले सकते हैं, लेकिन आप नींबू डालेंगे तो इसे स्टोर करके आप वन वीक तक रख लीजिए। इसी तरीके से आपको बनाना है और स्टोर करके आप रख लीजिए और अपने चेहरे पे डेली इसका इस्तेमाल कीजिए। अगर आप सच में इसका डेली इस्तेमाल करेंगे तो आपको कोई भी पैक लगाने की कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसे पंद्रह मिनट रखने के बाद आप ठंडे पानी से धो लीजिए और जो आपको मॉइस्चराइज़र सूट करे वो आप इस्तेमाल कीजिए। देखिएगा दिन भर आपके चेहरे पे बहुत अच्छा फीलिंग आएगा। तो चलिए मिलती हूँ दूसरे वीडियो में। Thank you, bye bye.